हे एवरीवन, आज की जो वीडियो है अगेन एक बहुत ही कमाल की Success Story है और इस Success Story में इन्हें कैसे सक्सेस मिली ये चीज़ भी मैं आपको समझाऊंगी। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाली है। चाहे आप किसी भी चीज़ को मैनिफेस्ट कर रहे हो, इसमें ये Success Story आपकी हेल्प करेगी क्योंकि ये एक बहुत बड़ी नॉलेज है जिसका यूज़ मैं खुद करती हूँ। स्टोरी को स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर अभी तक आपने हमारे कोर्स बुक को नहीं लिया है जिसे मैंने लिखा है तो आप उसे ज़रूर ले, फॉलो करें और उसके मैजिक को फील करें। उसके लिए आपको मुझे मेल करना है या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करना है। ये जो कोर्स बुक है वो एक डेली रूटीन बुक है जिसे मैं फॉलो करती हूँ, मैंने उसे तैयार किया है, वो सेम चीज़ और आप लोगों को भी दिया है। तो चलिए अब मैं स्टोरी को स्टार्ट करती हूँ। ये स्टोरी मेरी सब्सक्राइबर की ही है और जिसके स्क्रीनशॉट मैं आपको दिखा रही हूँ, इन्होंने व्हाट्सएप पे मुझे शेयर किया है। इन्होंने लिखा है, hello ma'am, I am so happy, मैंने एसपी का कॉल मैनिफेस्ट कर लिया, वो भी एक दिन में। मैंने कल मिरर में जाके पूरे फीलिंग्स के साथ थ्री टाइम्स अफर्मेशन बोला कि मैं उस रेजिस्टेंस को रिलीज़ करती हूँ जो मेरे एसपी को मुझे कॉल करने से रोक रहे हैं, और फिर उस बात को मैं भूल गई और उनका कॉल आ गया आज आफ्टरनून में। सो हैप्पी, इन्होंने बहुत खुशी से लिखा है, आप देख सकते हो। और इन्होंने लिखा है thank you ma'am, affirmations feeling के साथ जब हम बोलते हैं तो 100% वर्क करते हैं, but let go must important. वाह, इनकी Success Story जो थी बहुत ही अमेजिंग थी। सिर्फ देखो एक दिनों में ही इन्होंने अपने पार्टनर के कॉल को मैनिफेस्ट किया है। आखिर ये चीज़ कैसे हुई है? मैं हमेशा बोलती हूँ कि आप कुछ भी जब मैनिफेस्ट कर रहे हो तो उसके बीच में अगर नहीं आ रहा है, वो चीज़ manifestation नहीं पूरी हो रही है, तो वो उसके बीच में आपका रेजिस्टेंस ही आ रहा है। आप लोगों ने जिन्होंने भी मुझसे पर्सनल काउंसलिंग ली है, कॉल पे बात की है, आप लोगों को पता होगा कि मैं रेजिस्टेंस रिलीज़ करना बताती हूँ और उस टाइम मैं यही बताती हूँ कि आपको क्या करना है कि उस चीज़ को जब रिलीज़ करो तो फील करो कि आपने उस चीज़ को सचमुच जाने दिया, अपने अंदर से आपने उसे जाने दिया, अपने लाइफ से जाने दिया। ओके, और इन्होंने भी लिया है और इन्होंने भी वही चीज़ बोला है फील करके, इन्हें समझ आया था, इन्होंने फील करके बोला है और इनकी लाइफ से वो चीज़ चली गई। तो सोचो जब इनकी लाइफ से एक दिन में वो चीज़ रिलीज़ करने से जाती है तो आपके भी लाइफ से अगर कुछ आपको नहीं पसंद है तो उस चीज़ को इसी अफर्मेशन के थ्रू आप भी रिलीज़ कर दो। यकीन मानो ये अफर्मेशन हर बार वर्क करता है, कभी भी फेल नहीं होता, हमेशा हमेशा वर्क करता है। अगर मैं कह रही हूँ इतने भरोसे से तो आप सोच सकते हो। बहुत से लोगों से मैंने बात की है, बहुत से लोगों को मैंने ये सेम अफर्मेशन बताया है कि आपको इस तरीके से रिलीज़ करना है और हर किसी की Success Story मुझे मिलती है। मुझे खुद की लाइफ में भी Success Story इस तरीके की देखने को मिली है, मतलब मुझे भी मिली है सक्सेस, तो आपको भी करना है। अभी आपको मैंने बता दिया, आपके हाथ में है डिसीजन, आपको लेना है कि आप इसे फॉलो करोगे या फिर नहीं। यकीन मानो कि अगर फॉलो करते हो तो आपको मैजिक देखने को मिलेगा।
और अगर आपकी रिलेशनशिप की प्रॉब्लम है तो मैंने रिलेशनशिप की हील करने की एक गाइड तैयार की है, आप उसे देख भी सकते हो। अगर आपकी लाइफ में कोई और प्रॉब्लम है, जैसे हेल्थ अच्छी नहीं है, अगर जॉब नहीं है, तो आप बोलो कि मैं ख़राब हेल्थ को रिलीज़ करती हूँ, मैं इसे अपने लाइफ से, अपने बॉडी से जाने देती हूँ। इसी तरीके से जॉब नहीं है तो आप बोल सकते हो कि मैं जॉब नहीं होने की, जॉब जो है नहीं है, इस सिचुएशन को अपने लाइफ से रिलीज़ करती हूँ, मैं इसे अपने लाइफ से जाने देती हूँ, मैं अपनी कॉन्शियसनेस से, मैं अपनी बॉडी से इस चीज़ को जाने देती हूँ। जब आप इसे फील करके सचमुच बोलोगे और आईने में देख के बोलना, मिरर में देख कर ही बोलना, अपनी आंखों में स्ट्रेट देखते हुए बोलो, फील करके बोलो, और फिर देखो वो चीज़ कितनी जल्दी चली जाएगी। और आपको पूरे दिन इसके बारे में सोचना भी नहीं है। अगर आपने बोला कि आपने इसे रिलीज़ कर दिया तो आपको ऐसा फील होना चाहिए कि हाँ, ये चीज़ अब आपकी लाइफ से जा चुकी है, चली गई। उसके बाद आपको सिंपली क्या करना है कि अपने दूसरे कामों में बिजी हो जाना है। हर दिन दो बार करो, सोने से पहले और जागने के जस्ट बाद इस चीज़ को रिलीज़ करो। और जब भी टेंशन हो तब भी उस टेंशन को, उस फियर को भी इस तरीके से रिलीज़ करो, फिर आपका manifestation ज़रूर पूरा होगा। मैं बोल रही हूँ तो पूरा होगा, बस आपको फील करके पूरे फेथ के साथ बोलना है और रिजल्ट आपके सामने होगा। जैसे ये मेरी सब्सक्राइबर है, इन्होंने वर्कशॉप भी ज्वाइन किया है वही रिलेशनशिप हील करने के लिए, और सोचो इन्हें तो अभी अभी ही सक्सेस मिल गई, सिर्फ एक दिन में, सिर्फ एक अफर्मेशन को यूज़ करके। तो आप भी चाहो तो यूज़ कर सकते हो और सक्सेस अपनी लाइफ में पा सकते हो बहुत ही आसानी से। और आपको रिलेशनशिप हीलिंग की गाइड के लिए भी मुझे मेल करना है या फिर मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज ही करना है। एक फरवरी से हमारी वर्कशॉप भी स्टार्ट हो रही है, तो उसे भी ज्वाइन करने का सेम प्रोसेस है, आपको मेल करना है या फिर मैसेज करना है इंस्टाग्राम पे। इस वीडियो के नीचे आप जो भी कमेंट करेंगे, आप अपनी प्रॉब्लम कमेंट कर सकते हो और उस प्रॉब्लम के सोल्यूशन पे मैं एक अलग से वीडियो बनाती हूँ, जो कि मेरे Universal Truth लाइव चैनल पे मैं उसके वीडियो अपलोड करती हूँ। वहाँ पे मैं हर दिन यहाँ के कमेंट जिस पे सबसे ज़्यादा लाइक्स आते हैं उनका स्क्रीनशॉट लेके दिखाते हुए उसके सोल्यूशन को बताती हूँ। तो आप भी अपनी प्रॉब्लम मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हो और उसकी वीडियो मैं वहाँ अपलोड करूँगी। वहाँ पे आप लोग जाके सब्सक्राइब कर लो। वहाँ पे मैं बहुत सारे क्वेश्चंस का मैंने ऑलरेडी आंसर किया है और हर दिन ये प्रोसेस होगी, तो आपके पास क्वेश्चन करने का भी अच्छा मौका है। आप अपनी प्रॉब्लम का डायरेक्ट सॉल्यूशन मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हो, मैं बताऊंगी। और सेकंड चैनल जो है मेरा Universal Truth बुक, उस पर मैं टीचिंग्स अपलोड करती हूँ कि किस तरीके से क्या आपको यूज़ करना चाहिए, कौन सी टेक्निक आपके लिए सही है, कौन सी प्रॉब्लम के लिए क्या आपको यूज़ करना चाहिए। तो उसका लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से जाके उसे भी सब्सक्राइब कर लो और उसे देखना, फॉलो करना, आपको सक्सेस मिलेगी। क्योंकि मैं कोई भी फालतू टेक्निक नहीं बताऊंगी, वही सिर्फ मतलब वही सारी चीज़ें सिर्फ बताऊंगी जो कि आपके लिए फ़ायदेमंद होगी, यानी कि जिससे आपका मेंटल पैटर्न चेंज होगा। आपको बस मैं मेंटल वर्क सिखाती हूँ और वही सिखाऊंगी। तो आज के लिए मैं इस वीडियो को इतना ही रखूंगी। Thank you so much for watching. God bless you all and I love you all.